सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। Indian Army portal की नई भर्ती आ रही है, जिसका फॉर्म अप्लाई 5 अप्रैल से स्टार्ट है। इसमें ऑल ओवर इंडिया के फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये जो Indian Army portal की भर्ती होती है, इसमें सबसे बड़ा बेनिफिट उन बच्चों के लिए होता है जिनका रिटन बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, बहुत ज्यादा कमजोर है, एग्जाम पास नहीं कर पाते हैं। क्योंकि इस भर्ती में डायरेक्ट आपका फिजिकल होता है और जो बच्चा फिजिकल पास करता है फिर इसका मेडिकल होता है और then दोस्तों आपकी नौकरी हो जाती है। सैलरी बहुत ही अच्छी खासी है, बेसिक सैलरी अट्ठारह हजार है और अलाउंस वगैरह मिला के आपको तीस हजार की सैलरी मिल जाती है। और दोस्तों इसमें एज ही फॉर्म अप्लाई करने के लिए बहुत ही अच्छी खासी है, अठारह से लेकर चालीस साल के भीतर अगर आपका उम्र है तो आप इसे फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। तो भर्ती बहुत ही अच्छी खासी होती है। तो इस भर्ती में आपको कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, डायरेक्ट जाके आपको भर्ती देखनी है कि ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई होंगे, तो सारी जानकारी इस वीडियो आपको मिल जाएगी। बस वीडियो आप शुरू से एंड तक जरूर देखना। तो मेरे दोस्त जो आपके भर्ती कराई जाएगी, किस कंपनी के तहत भर्ती होगी आप यहाँ देख सकते हैं, हिमाचल हिल पोर्टर कंपनी के द्वारा ये भर्ती कंडक्ट कराई जाएगी। और इसमें सबसे बड़ा चीज क्या है पता है, इसके फॉर्म अप्लाई होंगे वो ऑनलाइन होने वाले हैं। प्रीवियस ईयर में भी इसके ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई हुए थे और एडमिट कार्ड दोस्तों इसका इशू हुआ था प्रीवियस ईयर में छब्बीस से लेकर उनतीस अप्रैल के बीच में इसके एडमिट कार्ड इशू हो गए थे। तो ये जो रिक्वायरमेंट प्रोसेस होता है ना, इसमें आपको देरी नहीं लगती। इसमें क्या होता है, आपका डायरेक्ट जाओगे वहां पे फिजिकल दोगे, इसके बाद आपके मेडिकल होगा, देन दोस्तों आपके सात से लेके आठ से लेके दस दिन के भीतर आपको ज्वाइनिंग मिल जाता है। तो ये दोस्तों आपका रिक्वायरमेंट प्रोसेस होता है, मतलब दस से बारह दिन में ही आपके ज्वाइनिंग हो जाएंगे और वे जाके आप नौकरी करने लगोगे। तो बहुत ही अच्छी खासी भर्ती होती है। तो आइए चलते हैं इसके रिक्वायरमेंट प्रोसेस के ऊपर। और दोस्तों इसके प्रीवियस ईयर का मैं आपको दोस्तों सब कुछ दिखाता हूँ किस टाइप से भर्ती कराई गई थी। इसके प्रीवियस ईयर का Notification आप देख सकते हो, क्योंकि अभी नए वाले ये का Notification जारी नहीं हुआ है। ये दोस्तों आपके अप्रैल दो या तीन तारीख तक आपके नए वाले का Notification जारी हो जाएगा। ये आपके प्रीवियस ईयर वाला Notification है और इसी के तहत मैं आपको सारी जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रीवियस ईयर में वैकेंसी निकाली गई थी वो वैकेंसी कितनी थी, तो आप यहाँ पे देख सकते हो वो वैकेंसी थी आपके बारह सौ। इसमें दोस्तों आपके पोर्टल की भर्ती थी एक हजार चालीस और देन दोस्तों आपके अदर जो भर्ती निकाली गई थी उसमें दोस्तों आपके एक सौ दस वैकेंसी थी और सफाई वाले की पचास वैकेंसी। टोटल वैकेंसी को मिला दिया जाए तो बारह सौ वैकेंसी निकाली गई थी। और इस साल जो आपकी नई वैकेंसी आ रही है बारह सौ पचास पदों की वैकेंसी आने वाली है। और देन दोस्तों इसमें सबसे अच्छा चीज क्या है आपको पता है, इसमें दोस्तों आपको ऑल ओवर इंडिया के फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ऑल ओवर इंडिया से इसे फॉर्म अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको खाली इंडियन सिटीजन होना चाहिए बस, और कुछ नहीं। और बहुत लोग बोले हैं कि इसमें दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होता है फॉर्म अप्लाई करने के लिए, तो आपने देखा होगा जहां भी आपके एग्जाम नहीं होते वहां पे क्या स्पोर्ट्स कोटा की भर्ती होती है या अदर की भर्ती होती है, पर ये कोई स्पोर्ट्स कोटा वगैरह कुछ भर्ती नहीं है। डायरेक्ट दोस्तों अगर आप दसवीं या दोस्तों आप आठवीं पास हो तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। बस यही आपके एजुकेशन है और कुछ नहीं। और एज भी आप यहाँ पे देख सकते हैं अठारह से चालीस साल तक का आपका एज है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उम्र गणना कब से की जाएगी, तो ये आपके अट्ठाईस अप्रैल दो हजार चौबीस से आपकी उम्र गणना की जाएगी।
ठीक है, प्रीवियस ईयर में भी ऐसे ही किया गया था, इस साल भी आपके ऐसे ही की जाएगी। तो ये आपकी बहुत ही अच्छी खासी भर्ती है मेरे दोस्त। जिन बच्चों का रिटर्न कमजोर है उनके लिए तो स्पेशली ये भर्ती बहुत ही अच्छी खासी है। सब कुछ यहाँ पे है। ये Notification मैं पूरा अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट्स में पिन कर दूंगा, वहां पे जाकर अपने टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाओ। जितने भी आर्मी की नई भर्ती होती है, चाहे वो आपके एसएससी जीडी हो, चाहे दोस्तों अदर भर्ती हो, बीएसएफ, सीआईएसएफ, सारी भर्ती का ऑफिशियल Notification मैं सबसे पहले अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूं। अप्लाई लिंक वगैरह जो भी होता है अपने टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड करा देता हूं। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट्स में पिन कर दूंगा। फटाफट जाओ Sourav Mishra inform Telegram channel को ज्वाइन कर लो, वहां पे भी ये Notification आपको मिल जाएगा, जिससे आप दोस्तों अपना सारा डॉक्यूमेंट रेडी करके रख पाओगे। क्योंकि आपको पता है इसके दोस्तों अभी आकलन लगाया जाए, इसके ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई हो गए वो दोस्तों आपके 5 अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे इसका ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई होते हैं, इसका ऑफिशियल Notification जारी होता है, मैं उसको ऑफिशियल Notification से भी आपको सही जानकारी दे दूंगा। प्रीवियस ईयर में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों कहाँ कहाँ दोस्तों आपको रिपोर्टिंग करना है उसका यहाँ पे जानकारी दी गई थी। और दोस्तों यहाँ पे रिजल्ट जो आपका डिक्लेयर किया गया था वो दोस्तों क्या है, 5 मई में ही आपके रिजल्ट डिक्लेयर कर गए थे, मतलब अप्रैल में आपके फिजिकल वगैरह हुए और दोस्तों आपका रिजल्ट जो डिक्लेयर हुआ था वो आपके 5 मई में ही डिक्लेयर रिजल्ट हो गया था, 5 से लेकर 10 मई के भीतर। मतलब सोचो इस ईयर भी आपकी जो भर्ती कंडक्ट कराई जाएगी उसका रिक्वायरमेंट प्रोसेस आप देखिएगा 26 अप्रैल से लेके 28 अप्रैल के बीच में भैया रैली वगैरह होगा और उसका भी रिजल्ट दोस्तों आप देखिएगा मैं आपके 5 से 2024 से लेके ठीक तारीख 2024 से क्लियर हो जाएंगे। तो वो आपके बहुत ही अच्छी खासी बात है। इसके बाद दोस्तों जैसे हम लोग नीचे आते हैं तो यहाँ पे दोस्तों पूरी डॉक्यूमेंट लिस्ट के यहाँ पे जानकारी दिया गया है, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपको वहां पे लेके जाना पड़ेगा। सबसे पहले दोस्तों आपको ओरिजिनल आधार कार्ड, इसके बाद मैंने फोटो कॉपी, इसके बाद बैंक पासबुक, वो दोस्तों आपके बैंक किसी में भी हो सकता है, एसबीआई या आपके पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक। इसमें दोस्तों आपको original two passport size photo लेके जाना है। जनधन बैंक में दोस्तों आपका अकाउंट नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपके डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ठीक है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको लेके जाने हैं। इसके बाद आपको रेवेन्यू स्टैंप आपको 10 ठो लेके जाना है, ये आपके पोस्ट ऑफिस में आपको अवेलेबल मिल जाएगा। इसके बाद मोबाइल नंबर दोस्तों आपको वहां पे लेके जाना पड़ेगा, मतलब एक मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। इसके बाद सिंगल कलर फोटो आपके पास होना चाहिए करीबन 6। इसके बाद दोस्तों आपको क्या है, इसके बाद दोस्तों आपके पास जेटीआर फोटो भी आपके पास होना चाहिए करीबन 4। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक और करेक्टर सर्टिफिकेट आपको बनाना पड़ेगा, जो आपके लोकल पुलिस स्टेशन से आपको करेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाएगा, वो आपको बना के रेडी रख लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ या दोस्तों आपके मैट्रिक सर्टिफिकेट वगैरह होगा तो वो भी दोस्तों आपके डेट ऑफ बर्थ में काउंट हो जाता है। तो ओरिजिनल मैट्रिक सर्टिफिकेट या दोस्तों आपके 8वीं क्लास का सर्टिफिकेट वो आपको लेके जाना पड़ेगा। और पुलिस वेरिफिकेशन जो होगा वो आपका 1 जनवरी 2023 से पहले का होना चाहिए। तो वो दोस्तों 2023 जो उसमें लिखा हुआ है वो आपका 1 जनवरी 2024 से पहले का करेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो अभी से आप करेक्टर सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई वगैरह करके रख लो। और दोस्तों यही सारे डॉक्यूमेंट होंगे। अब ये सारे डॉक्यूमेंट को आपको लेके जाना पड़ेगा जहां पे दोस्तों आपकी रैली कंडक्ट कराई जाएगी। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं सैलरी की बात। तो जैसा मैंने आपको कहा था वीडियो की स्टार्टिंग में सैलरी बहुत अच्छी खासी होती है। तो इसमें दोस्तों आपकी जो बेसिक सैलरी होती है वो 18,000 की होती है।
देन दोस्तों अलाउंस वगैरह यहाँ पे मिला के डीए डीए फिर और बाद बाकी अलाउंस वगैरह मिला के आपको तीस हजार साठ रुपए की पेमेंट मिल जाती है। आप जिस पोस्ट में भी जाओगे आपको यही सैलरी मिलेगी। तो सैलरी बहुत ही अच्छी खासी होती है और यहाँ पे आप सैलरी देख सकते हैं तीस हजार साठ रुपए की सैलरी मिल रही है बिना कोई एग्जाम, खाली दोस्तों आपके फिजिकल और देन आपका मेडिकल क्लियर करना, उसके बाद आपकी नौकरी हो जाएगी। अब दोस्तों इस भर्ती में क्या आर्मी की वर्दी मिलती है? जी हाँ, आर्मी की भर्ती इसमें मिलती है। बट दोस्तों इस भर्ती में एक चीज का आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा। अब वो चीज क्या है? तो बहुत लोग बोलेंगे कि क्या ये परमानेंट भर्ती है? तो जी नहीं, ये परमानेंट भर्ती नहीं है। इसमें आपका नौकरी होने के बाद आपको सिक्स मंथ तक ही आपको नौकरी करने का मौका मिलेगा। इसके बाद भैया आपको घर वापस भेज दिया जाएगा। मतलब छह महीना तक ऐसा आप नौकरी करोगे, लेकिन Indian Army के साथ ही आपको सर्विस करने का मौका मिलेगा। उन्हीं के साथ दोस्तों आप सारा काम करोगे। ऐसा कुछ नहीं कि आप आर्मी के साथ काम नहीं करोगे, आपका सारा जो भी नौकरी वगैरह होगा वो सब कुछ आप आर्मी के साथ ही करोगे। देन दोस्तों रनिंग वगैरह करना, दौड़ना, खाना पीना सब कुछ दोस्तों आर्मी के साथ होगा। अब ये पोर्टल की भर्ती होती क्या है? आप तो सुन लिया होगा Indian Army portal की भर्ती है। पोर्टल क्या होता है? तो मैं दोस्तों पोर्टल की जो भर्ती होती है ना, आपको पता है जो Indian Army का ड्यूटी होता है वो बहुत हीलिंग क्षेत्र में होता है, मतलब बहुत ऊंचे ऊंचे एरिया में उनकी पोस्टिंग की जाती है। तो उनको खाना सप्लाई करना, पानी सप्लाई करना, तो ये सारा काम दोस्तों कंपनी वगैरह को दिया जाता है और ये कंपनी ही आदमी रिक्रूटमेंट करती है। और ये जो आप रिक्रूटमेंट हो गई, ये Indian Army को आप खाना सप्लाई करोगे, सफाई कर्मचारी में भर्ती होगी तो Indian Army के दोस्तों कैंप वगैरह आप सफाई करोगे, तो ये दोस्तों बहुत ही अच्छी खासी भर्ती होती है। ऐसा नहीं कि भर्ती नहीं अच्छी खासी नहीं है, आर्मी के साथ ही सर्विस करनी है। बट हाँ, ये दोस्तों छह महीना की ही सर्विस की जाती है, ये आपके छह महीना कॉन्ट्रैक्टर बेस पे सर्विस रहती है और आपको कंपनी के द्वारा दोस्तों यहाँ पे नौकरी दी जाती है। ये दोस्तों आपके जो कंपनी है ये आपके हिमाचल हिल कंपनी रहने वाली है होटल की, तो इसी में दोस्तों आपका भर्ती होगा और यही कंपनी आपको सैलरी देगी। तो पेमेंट अच्छा खासा है, लेकिन भर्ती छह महीने की रहने वाली है। बट कोई दिक्कत नहीं है, जिन लोगों को वर्दी का शौक है, जिन लोगों को आर्मी वाला के साथ काम करने का शौक है, उसमें दोस्तों बहुत ही अच्छी खासी बात है। क्या राइफल मिलता है इसमें? तो जी नहीं, राइफल इस भर्ती में आपको नहीं मिलती है, क्योंकि ये भर्ती बहुत जल्दी कनेक्ट कराई जाती है। इसमें कोई बेसिक ट्रेनिंग वगैरह भी नहीं होता है। जाएगा आप भर्ती करोगे, दो दिन के बाद आपको बोल दिया जाएगा ये रास्ता जाना है, बस आपको खाना लेके पहुंचाना है। देन दोस्तों फूड सप्लाई वगैरह काम आपको करना है, बस और कुछ नहीं, यही आपकी नॉर्मल भर्ती होती है। तो भर्ती बहुत अच्छी खासी है। तो इसमें अगर आपको फॉर्म अप्लाई करना है तो सारे डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी कर लो। अब हो सकता है चांसेस हैं, खबर निकल के सामने आ रहा है कि पांच अप्रैल से फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो रहे हैं। पांच अप्रैल से अगर इसे फॉर्म अप्लाई स्टार्ट होते हैं तो मैं आपको ऑफिशियल वीडियो बना के प्रोवाइड करा दूंगा कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है होटल की भर्ती में और कैसे दोस्तों जाके आपको भर्ती देखनी है। तो जैसे ही इसके फॉर्म अप्लाई स्टार्ट होते हैं मैं इसको ऑनलाइन वीडियो बना दूंगा और देन उसके बारे में सारी जानकारी अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। तो अभी तक अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जाकर फटाफट मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट में पिन कर दूंगा, वहां से जाकर आप फटाफट मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो।
और इसी टाइप के जितने भी दोस्तों आप गवर्नमेंट जॉब की इन्फॉर्मेशन होती है सबसे पहले मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ, तो आप वहां पे जाके सबसे पहले सारी जानकारी पा सकते हो। तो जाओ फटाफट टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाओ। बाद बाकी मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम। और 5 अप्रैल से इसके फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो रहे हैं, पूरा खबर निकल के सामने आ रहा है। और ये जो Notification है इसका प्रीवियस ईयर का Notification है, इस ईयर का Notification जब इसके फॉर्म अप्लाई स्टार्ट होंगे उससे 2 दिन पहले आ जाएगा। जैसे इसका ऑफिशियल Notification आता है उसके तहत भी आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करा दूंगा। तो जय हिंद, जय भारत, लव यू मेरे सारे भाई को। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत, जय हिंद।